एक मुर्गा मालिक को खिड़की से बैठा देख रहा था। मालिक बहुत बीमार था। मालिक की पत्नी उसके बगल में बैठी थी। पत्नी बोली, आपको बहुत तेज बुखार है, मैं आपके लिए चिकन सूप बना लाती हूँ। इतना सुनते ही मुर्गे के तोते उड़ गए। मुर्गा बोला, बहन जी, एक बार पैरासिटामोल देकर तो भी देख लो। एक महिला एक साधु के पास गई और बोली, महाराज, अपने प्रवचन में कहा था, अहंकार ही सबसे बड़ा पाप है। पर जब मैं आईना देखती हूँ तो सोचती हूँ मैं कितनी सुंदर हूँ तो मुझे बहुत अहंकार हो जाता है। मैं क्या करूँ? साधु ने कहा, बेटी, यह अहंकार नहीं, गलतफहमी है और गलतफहमी कोई पाप नहीं। जज, क्या सबूत है कि जब एक्सीडेंट हुआ तब तुम कार तेज नहीं चला रहे थे? कार चालक, साहब, मैं अपनी पत्नी को लेने ससुराल जा रहा था। जज, ओह, छोड़ दो इस मासूम को, ऐसे समय कोई भी गाड़ी तेज नहीं चला सकता। एक मकान मालिक नए किराएदार को मकान दिखा रहा था। मकान मालिक, इसका किराया सात सौ रुपये होगा। किराएदार, ठीक है, लेकिन आपके मकान में तो चूहे नाच रहे हैं। मकान मालिक, तो सात सौ रुपये में क्या शीला का नाच देखना हो चाहते हो? शादी के बाद पति कैसे बदलते हैं, जरा गौर से कीजिए। पहले साल, जानू संभल कर उधर गड्ढा है। दूसरे साल, अरे यार देखकर उधर गड्ढा है। तीसरे साल, दिखता नहीं उधर गड्ढा है। चौथे साल, अंधी है क्या गड्ढा नहीं दिखता। पांचवें साल, अरे उधर कहाँ मरने जा रही है, गड्ढा तो इधर है। एक आदमी रात को गली के सामने खड़ा था। वहाँ के चौकीदार ने देखा तो कड़क कर पूछा, कौन हो तुम, यहाँ क्या कर रहे हो? आदमी बोला, मेरा नाम शेर सिंह है। चौकीदार, बाप का नाम क्या है? आदमी, शमशेर सिंह। चौकीदार, कहाँ रहते हो? आदमी, शेरों वाले मोहल्ले में। चौकीदार, तो इतनी रात में यहाँ खड़े क्या कर रहे हो, जाओ अपने घर जाओ। आदमी, कैसे जाऊँ, आगे कुत्ते भौंक रहे हैं। साइकिल वाले ने एक आदमी को टक्कर मार दी और बोला, साइकिल वाला, आप बहुत लकी हो। आदमी, ओए एक तो मुझे साइकिल मारी और ऊपर से कह रहा है कि लकी हूँ, कैसे? साइकिल वाला, आज मेरी छुट्टी है, नहीं तो मैं ट्रक चलाता हूँ।
एक बुढ़िया का दामाद बहुत ही काला था। सास, दामाद जी आप तो एक महीने यहाँ रुको, दूध दही खाओ, मौज करो, आराम से यहाँ रहो। दामाद, अरे वाह सासू माँ, आज बड़ा प्यार आ रहा है मुझ पे। सास, अरे प्यार व्यार कुछ नहीं कलमुहे, वो हमारी भैंस का बच्चा मर गया, कम से कम तुम्हें देखकर दूध तो देती रहेगी।